हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूं Firoz, Firoz Electrical में आपका स्वागत है। इस video में दोस्तों आपको बताऊंगा, अगर आपके घर का जो mixer grinder है वो आवाज़ करने लगा है तो उसकी आवाज़ को कैसे सही करेंगे। एकदम मुकम्मल तरीका मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके घर का mixer awaz karta he तो बिना एक रुपया भी खर्च किए हुए अपने हाथ से अपने ही घर पर उसे बहुत ही आसानी से आप सही कर सकते हैं। एकदम साइलेंट चलेगा, कोई भी आवाज़ नहीं आएगी। अगर आपने हमारे चैनल Firoz Electrical को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारी आने वाली तमाम video का नोटिफिकेशन आपके पास में सबसे पहले पहुंच सके। video स्टार्ट करता हूं और आपको बताता हूं ये कटिंग जो आप देख रहे हैं ये क्यों होती है, हमारे बहुत सारे भाइयों को नहीं मालूम होता है। मैं बता दूं, जो वाटर होता है, अगर इस वाले स्पेस पे वाटर आ जाता है अंदर की तरफ कपलिंग के पास में, तो यहाँ से पानी बाहर निकल जाए, इसलिए ये वाली कटिंग होती है। कभी-कभी हमारे जार लीक हो जाते हैं, अगर ये वाला ऑप्शन नहीं होगा तो इसके अंदर पानी भर जाएगा और मोटर में चला जाएगा, मोटर फूक जाएगी। इसीलिए ये कटिंग देते हैं ताकि यहाँ से वाटर बाहर की तरफ निकल जाए और हमारी मोटर सेफ रहे। तो आपसे बताता हूँ आप इसमें ऑयल कैसे डालेंगे। अगर हम बुश में अपने ऑयलिंग कर दें, जैसे लोग बैरिंग में ग्रीसिंग करते हैं, उसी तरीके से अगर हम बुश में ऑयलिंग कर देंगे तो हमारा बुश एकदम सेट हो जाएगा और परफेक्ट आवाज़ ख़त्म हो जाएगी हमारी मिक्सी की, एकदम सही मिक्सर हमारी चलने लगेगी। इसकी आवाज़ को दूर करने के लिए इस वाले स्पेस से जब आप बारीकी से देखेंगे तो जहाँ पर हमारी कपलिंग टाइट है वो वाली साफ्ट आपको दिखेगी। उस वाली साफ्ट पर यहाँ से कीप जो होती है ऑयल कीप, उससे ऑयल डालना है उस वाली साफ्ट के ऊपर। चार से पाँच बूंद आप उस वाली साफ्ट के ऊपर ऑयल डालें, उसके बाद में तुरंत मिक्सर को सीधी कर दें। जब आप उसके अंदर चार पाँच बूंद ऑयल डाल देंगे उस साफ्ट के ऊपर और आप मिक्सर को सीधी करेंगे तो वो ऑयल जो है वो बुश के ऊपर चला जाएगा डायरेक्ट। ये प्रोसेस आप दो से तीन बार करें, ऑयल डालें और मिक्सर को सीधा कर दें। इस तरीके से ऊपर के बुश में आपकी एकदम परफेक्ट ऑयलिंग हो जाएगी। उसके बाद में आप मिक्सर को यूज़ करें। दो से पाँच सेकंड आवाज़ करेगा, लेकिन जिस स्पीड पे आएगी मिक्सर वो ऑयल बुश के अंदर प्रॉपर जाएगा, आपकी mixer grinder की आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। अगर तब भी नहीं ख़त्म होती है तो आप नीचे की भी बुश में ऑयलिंग कर लें। नीचे के बुश में ऑयलिंग करने के लिए मैं आपको बताता हूँ क्या करना पड़ेगा, लेकिन 80 परसेंट आपके ऊपर से ही सही हो जाएगा, आपको बॉडी खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर पड़ती भी है तो ऑयलिंग कैसे करें। ये देखिए जहाँ पर ये ब्लैक नट ऊपर लगा हुआ है, इसके नीचे बुश है। अगर हम इस नट को खोलते हैं तो इसके नीचे बुश है, हम उसके अंदर ऑयल डाल देंगे, फिर इस नट को टाइट कर देंगे। लेकिन आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि अगर आप घर पे सही कर रहे हैं, आप खुद मिस्त्री नहीं है तो प्रॉब्लम हो जाएगी, ये मिक्सर जाम हो सकती है या इसमें प्ले ज़्यादा हो सकती है अगर ये नट आप सेट ना कर पाए तो। इसलिए ये स्पेस इसमें भी है, देखिए सॉफ्ट दिख रही है आर्मेचर की। मिक्सर को टेढ़ा करें, उसके बाद में उस पर ऑयल डालें, उसके बाद मिक्सर को सीधा कर दें ताकि ऑयल नीचे की तरफ आ जाए। इस तरीके से आप ऊपर और नीचे दोनों तरफ के बुश में ऑयलिंग कर सकते हैं दोस्तों, और अपनी मिक्सर को घर पर ही फ्री में सही कर सकते हैं। तो आप बताएं आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली video में अगले टॉपिक के साथ में।